हेलो साथियों, नमस्कार। मैं विपिन, लक्ष्य द एग्जाम्स के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे हाथी और टाइगर रिजर्व की, जो कि हमारा वन दरोगा की मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से यह हमारा छठा वीडियो है। तो साथियों, हमने इस वीडियो में पूरा प्रयास किया है कि जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य और एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, मैंने उन इन सभी चीज़ों को इसमें समाहित किया है, ताकि जब हम एग्ज़ाम हॉल में बैठें और हम इन वीडियोस को, आप हमारे वीडियोस को देख के गए हों तो आपको एग्ज़ाम हॉल में कोई भी समस्या का सामना करना ना पड़े। तो साथियों, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्रोजेक्ट एलिफेंट को। तो साथियों, हाथी भारत का सबसे बड़ा स्थलीय स्तनपायी जानवर है। इसे भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची में रखा गया है। साथियों, 7 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को सिंहभूम जनपद झारखंड में प्रोजेक्ट एलिफेंट को प्रारंभ किया गया, जिसके तीन उद्देश्य थे। पहला था हाथियों का उनके आवास का तथा उनके गलियारों का संरक्षण। दूसरा, मनुष्य व हाथी के मध्य संघर्ष की रोकथाम। और तीसरा उद्देश्य था घरेलू हाथियों का कल्याण। साथियों, वर्तमान समय में भारत में कुल 10 एलिफेंट रेंज हैं, जिनके अंतर्गत भारत के 13 राज्यों में कुल 33 एलिफेंट रिजर्व सम्मिलित हैं। हाथी गलियारों को नुकसान पहुंचाने वाले प्रमुख कारक कोयला खनन और लौह अयस्क खनन है। हाथी मेरा साथी अभियान, यह अभियान एलिफेंटा एट की मंत्रिपरिषदीय मंत्री स्तरीय बैठक में मई 2011 में प्रारंभ किया गया। इसको पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय तथा wild life trust of India द्वारा संयुक्त रूप से प्रारंभ किया गया। हाथियों की अवैध हत्या की निगरानी कार्यक्रम, जिसको हम शॉर्ट में माइक कहते हैं, 2003 में साइट्स के दलीय सम्मेलन द्वारा दक्षिण एशिया के देशों में प्रारंभ किया गया। साथियों, भारत में हाथियों की अवैध हत्या की निगरानी कार्यक्रम यानी कि माइक के जो प्रमुख स्थल हैं उनकी हम चर्चा कर लेते हैं। तो साथियों, जैसे मयूरभंज जो कि ओडिशा में है, मैसूर कर्नाटक में, गारो पहाड़ी मेघालय में है, दिहिंग पटकई और चिरांग रिपु जो कि असम में है, वायनाड केरल में है, शिवालिक उत्तराखंड में, देओमाली अरुणाचल प्रदेश, पूर्वी दुआर पश्चिम बंगाल और नीलगिरी तमिलनाडु में है। साथियों, भारत में एलिफेंट रिजर्व जो है उनकी हम चर्चा कर लेते हैं और उनके क्षेत्रफल की। साथियों, जैसे कि मैसूर, मैसूर जो है वह कर्नाटक में है, जिसका क्षेत्रफल सड़सठ सौ चौबीस वर्ग किमी है। सिंहभूम जो कि झारखंड में है पैंतालीस सौ तीस वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है। रॉयल जो कि आंध्र प्रदेश में है सात सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर में है। शिवालिक जो कि उत्तराखंड में है चौवन सौ पाँच वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। पेरियार जो कि केरल में है सैंतीस सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर में। अनाईमुडी जो कि केरल में है सैंतीस सौ अट्ठाईस वर्ग किमी। नीलांबूर जो कि केरल में है चौदह सौ उन्नीस वर्ग किमी। वायनाड जो कि केरल में है बारह सौ वर्ग किमी। संबलपुर जो कि ओडिशा में है चार सौ सत्ताईस वर्ग किमी। दक्षिण ओडिशा में, दक्षिण ओडिशा जो कि ओडिशा में है बयालीस सौ सोलह वर्ग किमी। वैतरणी जो कि ओडिशा में है सत्रह सौ पचपन वर्ग किमी। मयूरभंज ओडिशा जो कि बत्तीस सौ चौदह वर्ग किमी। महानदी ओडिशा जो कि एक हज़ार अड़तीस वर्ग किमी है। श्री विल्लुपुथुर जो कि तमिलनाडु में है बारह सौ उनचास वर्ग किमी। अन्नामलाई तमिलनाडु चौदह सौ सत्तावन। कोयम्बटूर तमिलनाडु में है पाँच सौ छियासठ वर्ग किमी। नीलगिरी तमिलनाडु छियालीस सौ तिरसठ वर्ग किमी। मयूर झरना जो कि पश्चिम बंगाल में है चार सौ चौदह वर्ग किमी। पूर्वी दुआर जो कि पश्चिम बंगाल में है नौ सौ अठहत्तर वर्ग किमी। लेमुरु जो कि छत्तीसगढ़ में है चार सौ पचास वर्ग किमी। बादल खोल तमोर पिंगला जो कि छत्तीसगढ़ में है एक हज़ार अड़तालीस दशमलव तीन वर्ग किमी। कामेंग अरुणाचल प्रदेश में है अठारह सौ बानवे वर्ग किमी। दक्षिणी अरुणाचल जो कि अरुणाचल प्रदेश में है उन्नीस सौ सत्तावन दशमलव पाँच वर्ग किमी। सोनितपुर असम में है चौदह सौ बीस वर्ग किमी। दिहिंग पटकई असम में है नौ सौ सैंतीस वर्ग किमी। धनश्री लुंगडिंग जो कि असम में है सत्ताईस सौ चालीस वर्ग किमी। काजीरंगा कार्बी आंगलांग असम में है बत्तीस सौ सत्तर वर्ग किमी। चिरांग रिपु असम छब्बीस सौ वर्ग किमी। साथियों, खासी हिल्स मेघालय में है तेरह सौ इकतीस वर्ग किमी। Garo hills elephant reserve Meghalaya में है पैंतीस सौ वर्ग किमी में ए, किमी में विस्तृत है। सिंगफन जो कि नागालैंड में है तेईस सौ सत्तावन वर्ग किमी में। अगस्तमलाई तमिलनाडु में है ग्यारह सौ सत्तानवे वर्ग किमी। तराई हाथी रिजर्व उत्तर प्रदेश में है तीन हजार उनचास दशमलव चार वर्ग किमी।
साथियों, अब हम चर्चा करते हैं प्रोजेक्ट टाइगर की। साथियों, बाघों की संख्या को बढ़ाने के लिए तथा पारिस्थितिकी संतुलन को बनाए रखने के लिए प्रोजेक्ट टाइगर 1 अप्रैल 1973 को जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क, जो कि अब उत्तराखंड में है लेकिन उस समय यह उत्तर प्रदेश का ही हिस्सा था, क्योंकि उस समय उत्तर प्रदेश का विभाजन नहीं हुआ था। ठीक है, कार्बेट राष्ट्रीय पार्क से कैलाश संखोला कैलाश संखोला के नेतृत्व में प्रारंभ किया गया था। या जो प्रोजेक्ट टाइगर है यह कैलाश संखोला के नेतृत्व में प्रारंभ किया गया था। प्रोजेक्ट टाइगर पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा संचालित योजना है। साथियों, भारत के प्रमुख टाइगर रिजर्व जो हैं उनकी हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश में दो टाइगर रिजर्व हैं, दुधवा और पीलीभीत। उत्तराखंड में भी दो टाइगर रिजर्व हैं, कार्बेट और राजाजी टाइगर रिजर्व। बिहार में एक टाइगर रिजर्व है, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व। मध्य प्रदेश में Kanha tiger reserve, Panna tiger reserve, Bandhavgarh, Satpura, Sanjay Dubri tiger reserve है। साथियों, असम में काजीरंगा, मानस, नामेरी और ओरंग टाइगर रिजर्व हैं। अरुणाचल प्रदेश में कमलांग, नामदफा और पाखुई टाइगर रिजर्व है। साथियों, महाराष्ट्र में पेंच, मेलघाट, तडोबा अंधेरी, सह्याद्री, बोर, नवेगांव, नागजीरा टाइगर रिजर्व हैं। साथियों, झारखंड में बेतला, जिसको हम पलामू टाइगर रिजर्व भी कहते हैं, एकमात्र टाइगर रिजर्व है। राजस्थान में मुकुंदरा हिल्स, सरिस्का और रणथंभौर टाइगर रिजर्व हैं। छत्तीसगढ़ में इंद्रावती, उदयंती एवं सीतामढ़ी, अचानकमार और गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व। तेलंगाना में नागार्जुन सागर, श्रीशैलम, अमराबाद, कवाल टाइगर रिजर्व हैं। तमिलनाडु में सत्यमंगलम, मुदुमलाई, कालकड़, मुंडनथुरई, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व हैं। पश्चिम बंगाल में बुक्सा और सुंदरवन दो टाइगर रिजर्व हैं। ओडिशा में सतकोसिया, सिमलीपाल और सुनावेदा टाइगर रिजर्व हैं। मिजोरम मिजोरम में एकमात्र दम्फा टाइगर रिजर्व है। केरल में एकमात्र पेरियार टाइगर रिजर्व है। आंध्र प्रदेश में नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है। कर्नाटक में नागरहोल, भद्रा, बन्नेरघट्टा, डांडेली अनास डांडेली अनासी, बिलिगिरी रंगनाथ मंदिर टाइगर रिजर्व है। साथियों, अब हम बात करेंगे नवीनतम आंकड़ों की, है ना। साथियों, जो नवीनतम आंकड़ों के अनुसार भारत में बाघों की कुल संख्या उनतीस से अधिक है। मध्य प्रदेश में बाघों की संख्या सर्वाधिक है। भारत में बने तिरपन टाइगर रिजर्व देश के 18 राज्यों में विस्तीर्ण है। साथियों, मध्य प्रदेश के सतना जनपद के मुकुंदपुर में विश्व का पहला सफेद बाघ टाइगर रिजर्व का बाघ रिजर्व का उद्घाटन 3 अप्रैल 2016 को किया गया। साथियों, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के अनुसार 2022 तक भारत में बाघों की कुल चौंसठ सौ तक होने, बाघों की कुल संख्या चौंसठ सौ तक होने का अनुमान है। साथियों, भारत के 14 बाघ अभयारण्यों को सी ए ऑब्लिक टी एस की मान्यता पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने 29 जुलाई 2021 को एक विज्ञप्ति द्वारा उत्कृष्ट बाघ संरक्षण प्रयासों हेतु भारत के 14 बाघ अभयारण्यों को सी ए ऑब्लिक टी एस की मान्यता प्रदान की, जो कि निम्नलिखित हैं। अब साथियों, सी ए और टी एस क्या होता है? सी ए का मतलब होता है कंजर्वेशन एश्योर्ड और टी एस का मतलब होता है टाइगर स्टैंडर्ड्स, है ना। तो जैसे कि बाघ अभयारण्य जिनको सी ए और टी एस की मान्यता प्रदान की गई है, जैसे कि बाघ अभयारण्य और उनसे संबंधित जो राज्य हैं कहाँ पर स्थित हैं, जैसे कि मानस असम में स्थित है, काजीरंगा असम में है, ओरंग असम में है, सतपुड़ा मध्य प्रदेश में है, कान्हा मध्य प्रदेश, पन्ना भी मध्य प्रदेश में है, पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में है, वाल्मीकि बिहार में है, दुधवा उत्तर प्रदेश, सुंदरवन पश्चिम बंगाल, पाराम्बिकुलम केरल में है, मुदुमलाई तमिलनाडु, अन्नामलाई तमिलनाडु, बांदीपुर टाइगर रिजर्व कर्नाटक में है। साथियों, सी ए ऑब्लिक टी एस जो कि कंजर्वेशन एश्योर्ड और टी ए का, टी एस का मतलब होता है टाइगर स्टैंडर्ड्स, है ना। बाघ संरक्षण में संलग्न किसी क्षेत्र या स्थल के लिए एक स्वैच्छिक योजना है। साथियों, 14 बाघ अभयारण्यों से पहले भारत के तीन अन्य स्थलों को भी सी ए ऑब्लिक टी एस की मान्यता मिल चुकी है, जो निम्नलिखित हैं। जैसे कि लैंसडाउन वन प्रभाग जो कि उत्तराखंड में है, रामनगर वन प्रभाग उत्तराखंड में, तीसरा जो है 24 परगना दक्षिण वन प्रभाग जो कि पश्चिम बंगाल में है। इनको सी ए टी एस की मान्यता पहले से ही प्राप्त थी। साथियों, इन तीनों स्थल, ये जो तीनों स्थल हैं, यह पूर्ण रूप से बाघ संरक्षण का, बाघ संरक्षण पर केंद्रित नहीं है, परंतु ये बाघों के संरक्षण के क्षेत्र में अत्यधिक क्षमतावान हैं। बाघों की गणना पगमार्क यानी कि फुटप्रिंट, पगमार्क विधि और कैमरा ट्रिप विधि द्वारा की जाती है। टाइगर रिजर्व को कोर क्षेत्र और बफर, बफर क्षेत्र में बांटा गया है। कोर क्षेत्र वन्यजीव संरक्षण के लिए है और बफर क्षेत्र एक से अधिक कार्यों के लिए है। भारत यानी कि उत्तराखंड, भारत का जो उत्तराखंड है, उत्तरा भारत के उत्तराखंड के कार्बेट टाइगर रिजर्व को विश्व का दूसरा सर्वश्रेष्ठ टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। विश्व का पहला टाइगर रिजर्व तंजानिया का सिस्मग्रेटो नेशनल पार्क है।
भारत में बाघ संरक्षण की जो उप प्रजातियां पाई जाती हैं उनमें से निम्न विलुप्त हो गई हैं, जैसे कि बाली, जावा और कैस्पियन टाइगर, साइबेरियाई, इंडोचीन, दक्षिण चीन, बंगाल एवं सुमात्रा टाइगर उप प्रजातियां वर्तमान जो हैं ये विलुप्त हो चुकी हैं। साथियों, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के अध्यक्ष पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री होते हैं। जो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण है उसके अध्यक्ष पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री होते हैं। भारत का सबसे बड़ा बाघ रिजर्व नागार्जुन सागर श्रीशैलम जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा बाघ रिजर्व हुकांग घाटी जो कि म्यांमार में है। भारत का सबसे छोटा बाघ रिजर्व बोर जो कि महाराष्ट्र में है। प्रोजेक्ट टाइगर के तहत देश का प्रथम अधिसूचित टाइगर रिजर्व कार्बेट उत्तराखंड में है। साथियों, विश्व का सबसे ऊंचा बाघ रिजर्व नामदफा जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। विश्व हेरिटेज स्थल में शामिल एकमात्र मानस जो कि असम में है, मानस टाइगर रिजर्व असम में है, जो कि एकमात्र स्थल विश्व हेरिटेज स्थल में शामिल भारत का एकमात्र टाइगर रिजर्व है। श्री विल्लु श्री विल्लुपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व, श्री विल्लुपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व की स्थापना तमिलनाडु के पर्यावरण एवं वन विभाग द्वारा श्री विल्लु श्री विल्लीपुथुर वन्यजीव अभयारण्य और मेगामलाई वन्यजीव अभयारण्य को श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया। यह तमिलनाडु का पांचवां और भारत का इक्या इक्यावनवां टाइगर रिजर्व है। कार्बेट विश्व का दूसरा सर्वश्रेष्ठ टाइगर रिजर्व है। अंतर्राष्ट्रीय ग्लोबल की टीम ने अंतर्राष्ट्रीय ग्लोबल की टीम ने वन्य जीवों की सुरक्षा, संख्या और विभिन्न प्रकार की वनस्पतियां, पर्यटकों के लिए बेहतर सुविधा की व्यवस्था करने पर कार्बेट टाइगर रिजर्व पूरे विश्व में दूसरे स्थान पर रखा गया है। Tanzania Serengeti national park, Tanzania Serengeti national park को पहला स्थान मिला है। साथियों, सत्यमंगलम बाघ अभयारण्य को टू एक्स टू अवार्ड से सम्मानित किया गया है। 25 जनवरी 2022 को जारी विज्ञप्ति के अनुसार भारत के सत्यमंगलम बाघ अभयारण्य को प्रतिष्ठित टी एक्स टू अवार्ड 2021 प्रदान किया गया है। साथियों, वर्ष 2007, 2012 और 2017 में जंगली हाथियों की आबादी का तथा तीसरे स्थान अनुमान लगाया गया। जो हाथियों की आबादी है उसका तीसरे स्थान अनुमान लगाया गया, जिसमें कर्नाटक में हाथियों की सबसे अधिक संख्या है। दूसरे स्थान पर असहमत दूसरे स्थान पर केरल है। और प्रोजेक्ट अब साथियों हम बात करेंगे प्रोजेक्ट चीता 2022 की। साथियों, प्रोजेक्ट चीता 2022 भारत में चीतों को फिर से बसाने का कार्य प्रोजेक्ट चीता के तहत किया गया। साथियों, इस प्रोजेक्ट के तहत नामीबिया की राजधानी विंडहोक से कस्टमाइज्ड 747-400 एयरक्राफ्ट से आठ चीतों को, जिनमें पाँच मादा चीते एवं तीन नर चीते, जो कि ग्वालियर, भारत मध्य प्रदेश लाया गया, भारत के मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर में लाया गया। इन्हें ग्वालियर से मध्य प्रदेश के कूनो, इन्हें जो ग्वालियर का मध्य प्रदेश है उसमें कूनो नेशनल पार्क में चिनूक हेलीकॉप्टर द्वारा लाया गया। ये जो चीते लाए गए थे या ग्वालियर के मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में चिनूक हेलीकॉप्टर द्वारा लाए गए थे। इन चीतों को international not for profit organisation cheetah conservation fund CCF, जिसका मुख्यालय नामीबिया में है और यह संस्था चीतों के संरक्षण के लिए प्रतिबद्ध है। साथियों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा अपने जन्मदिन यानी कि 17 सितंबर 2022 के अवसर पर नामीबिया से भारत लाए गए चीत गए आठ चीतों को मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में छोड़ा गया। तो साथियों, यह था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया हाथी रिजर्व और टाइगर रिजर्व को। साथियों, हमने प्रयास किया है कि जो कंटेंट है वह बेहतरीन तरीके से आपको कंपाइल करा कर कंपाइल करा के दिया है, ताकि आपको अब इसमें बहुत अधिक मेहनत कंटेंट को ढूँढने में ना करनी पड़े और आपको सारा कंटेंट एक जगह पे व्यवस्थित तरीके से मिल जाए। और साथियों, यह जो हमारे वीडियोस हैं यह उत्तर प्रदेश वन दरोगा की मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो साथियों, इनको ध्यान से पढ़िए, एक दो बार देखिए और आप फिर क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए। मैं क्वेश्चंस की सीरीज़ भी बहुत जल्द लेकर आऊँगा, आप उनको प्रैक्टिस कीजिए और फिर एग्ज़ाम हॉल में जाइए। आप आ, आप जो है अपने आप को एक सुरक्षित अवस्था में महसूस करेंगे। तो साथियों, यह था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने अपने पूरे प्रयास से इसको डिस्कस किया। अब साथियों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल लक्ष्य द एग्जाम्स को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबाइए और हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और उनसे भी सब्सक्राइब करने को बोलिए, ताकि जो हमारा यह इनिशिएटिव है इसका लाभ अधिक से अधिक लोगों तक, अधिक से अधिक लोगों को मिल सके। चलिए साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।